किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक नई वैरायटी के बारे में। इस वैरायटी की बुआई कब करें, इस वैरायटी की विशेषताएं क्या क्या हैं, इस वैरायटी से प्रति एकड़ कितना उत्पादन लिया जा सकता है, इस वैरायटी का बीज कहाँ से ख़रीदा जा सकता है और यह वैरायटी कौन सी है, यानी कि हम इस नई वैरायटी की पूरी जानकारी के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें ताकि पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में समझ में आए। दोस्तों हर साल आप अपने खेत में एक ही प्रकार की गेहूं की वैरायटी की बुआई करते हैं तो उसका आप ज़्यादा उत्पादन नहीं ले सकते हैं। इसलिए दोस्तों हर साल आपको अलग-अलग वैरायटी की बुआई करना चाहिए ताकि आपको अधिक से अधिक उत्पादन मिले। दोस्तों हम इस वीडियो में बात करेंगे Kudrata नाइन के बारे में। दोस्तों Kudrata नाइन पिछले साल ही अपने ज़िले में आ गई थी और कुछ किसानों ने Kudrata नाइन की बुआई भी की थी और बढ़िया से बढ़िया उत्पादन भी लिया था। लेकिन कुछ किसान भाई लोगों को Kudrata नाइन के बारे में पता नहीं था और कुछ किसान भाई लोगों ने बुआई भी नहीं की थी। लेकिन यह एक बहुत ही अच्छी वैरायटी है Kudrata नाइन, तो आप इसकी बुआई अपने एरिया में और अपने क्षेत्र में ज़रूर करें। अब हम बात करते हैं Kudrata नाइन की विशेषताओं के बारे में। पहली विशेषता, इसके पौधे की ऊंचाई 80 से 85 सेंटीमीटर होती है, जो कि ज़्यादा मोटा और ज़्यादा छोटा नहीं रहता है। इसकी ऊंचाई यानी मीडियम होती है। पौधे का तना थोड़ा मजबूत और मोटा होता है, जो कि बारिश और ओलावृष्टि से गिरने की समस्या कम आती है। गेहूं का बीज चमकदार होता है, जिससे कि बाजार भाव भी बहुत ही अच्छा मिलता है और अधिक भाव में बिकने से पैसों की आमदनी भी अच्छी होती है। गेहूं के एक पौधे में 50 किलो निकलते हैं, जिससे कि गेहूं की पैदावार डबल होती है और गेहूं के कल्लों का फुटाव भी अधिक होता है। इस Kudrata नाइन वैरायटी की बुआई आप 25 अक्टूबर से 25 दिसंबर तक इसकी बुआई कर सकते हो। Kudrata नाइन की भी एक एकड़ में बीज दर 35 किलो होना चाहिए और Kudrata नाइन की एक एकड़ में पैदावार 30 से 32 क्विंटल प्रति एकड़ निकलती है। तो दोस्तों आपको Kudrata नाइन की पूरी जानकारी और विशेषताओं के बारे में और इसके बीज दर के बारे में और इसके प्रति पैदावार के बारे में जानकारी समझ में आई होगी। दोस्तों यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।